Hello everyone, welcome to my YouTube channel Anjum knitting.
तो वायरल हो गया।
आज हम ये वाला पैटर्न बनाना सीखेंगे। ये डिज़ाइन बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी पैटर्न है। ये हमारा राइट साइड है, ये हमारा बैक साइड है। ये वाला जो हमने नीचे पैटर्न बनाया हुआ है यहाँ पे, फिर यहाँ से हम इसके ऊपर ये तीसरा पैटर्न बनाएंगे, तीसरा डिज़ाइन। तो ये जो हमने नीचे बनाया हुआ है यही हम ऊपर से यहाँ से आपको रिपीट करके दिखाएंगे। स्टार्टिंग में हम कैसे इसको बनाएंगे। ये हमारा सिक्स सिक्स प्लस टू करके फंदा है, इसमें हमें सिक्स फंदे ये बीच में जो हमने बनाया है सिक्स फंदे सिक्स फंदे करके प्लस टू ये बीच में दो फंदा हमने स्लिप कर लिया है। इसी तरह ये हमारा एट एट फंदों में पैटर्न बनेगा। डिज़ाइन हमारी बहुत ही इजी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलती रहे। एक और हमारा एम्ब्रॉयडरी का चैनल है, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप उसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसका लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। ये वाला डिज़ाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, लेडीज जैकेट, cardigan, बच्चों के स्वेटर में, जेंट्स स्वेटर में। इसको आप जेंट्स स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही इजी पैटर्न है। यहाँ पे हमने दो सिलाइयाँ उल्टा उल्टा बुन लिया है। यहाँ पे भी हमने राइट साइड से उल्टा बुना हुआ है, बैक साइड से सीधा बुना हुआ है। आगे की साइड से ये हमारा दोनों सीधा उल्टा उल्टा दिखेगा। अब यहाँ पे जैसे हमने ये नीचे से बनाया है पैटर्न, यही हम आपको यहाँ से रिपीट करके दिखाएंगे। ये हम स्टार्टिंग में सिक्स फंदे इसको लेकर ये जो हमने अभी स्लिप किया है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा हम स्लिप कर लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। ये हमारा राइट साइड है, आगे का साइड है। फिर यहाँ पर हम छः फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर छः फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हम फर्स्ट रो रिपीट करेंगे। ये हमने फर्स्ट रो बुनकर कंप्लीट कर लिया है। ये लास्ट में हमारा फाइव फंदा सीधा वाला आएगा, ये दो फंदा बीच में हमने स्लिप किया हुआ है। फिर हम बैक साइड से इसको हम बैक साइड से उल्टा बुनेंगे, जो हमने छः फंदे सीधा बुना हुआ है इसको हम रॉन्ग साइड से उल्टा बुनेंगे। तो ये हमने यहाँ पे पांच फंदे सीधा बुना था लास्ट में। अब इसको हम, ये दूसरी सिलाई हमारी है बैक साइड से, यहाँ पे पांच फंदे हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदा स्लिप करके धागा अपनी साइड लाएंगे। फिर यहाँ पे छः फंदा उल्टा करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदा स्लिप करेंगे इस तरह से, धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर यहाँ पे छः फंदा उल्टा बुनेंगे। इसी तरह से दूसरी सिलाई बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने दूसरी सिलाई बैक साइड से बुनकर कंप्लीट कर लिया है। फिर ये हमारी राइट साइड से सीधी साइड से तीसरी सिलाई है, छः फंदा सीधा बुनेंगे, वही हमें फिर रिपीट करना है जो हमने फर्स्ट रो में बुना है। छः फंदा हम सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे। ये दो फंदा जो हमने स्लिप किया था इसको स्लिप करना है, धागा पीछे करेंगे, फिर छः फंदा सीधा बुनेंगे, फिर दो फंदा स्लिप, इसी तरह से हम बुनेंगे। अब ये हम बैक साइड से चौथी सिलाई बुनेंगे, फोर रो, यहाँ पे वन फंदा स्लिप करेंगे, फिर यहाँ पे हमने फाइव फंदा उल्टा बुनना है, दो तीन चार पाँच, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदा हम स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर यहाँ पे पाँच छः फंदे उल्टा बुनेंगे, वही हमें फिर रिपीट करना है जो हमने सेकेंड रो में बुना है, वही हम चौथी सिलाई में बुनेंगे जो हमने दूसरी सिलाई में बुना था। फिर धागा पीछे करेंगे, छः फंदा उल्टा बुनने के बाद दो फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर यहाँ पर छः फंदा फिर उल्टा बुनेंगे। इसी तरह से हम चौथी सिलाई अपनी कंप्लीट करेंगे। ये हमने फोर रो चार सिलाई बुनकर कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बनकर आएगा। फिर पांचवी सिलाई में भी उसी तरह हमें बुनना है, छः फंदे सीधा बुनेंगे, तीन चार पाँच छः, फिर धागा अपनी साइड लाएंगे, यही दो फंदा जो हमने स्लिप किया है इसको स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, छः फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह हम बार बार रिपीट करेंगे वही। ये हमने राइट साइड से पांच सिलाई बुनकर कंप्लीट कर लिया है। अब हम बैक साइड से रॉन्ग साइड से सारे फंदे उल्टा बुनेंगे। ये हमारी छठी सिलाई है, इसमें हम सारे फंदे उल्टा बुनेंगे। जो हमने स्लिप किया था उसको भी हमें उल्टा ही बुन लेना है। ये जो हमने दो फंदा स्लिप किया हुआ था इसको भी हम इस तरह से उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। सारे फंदे हम उल्टा ही स्टिच करेंगे। ये देखिए ये हमने छः सिलाइयाँ बुनकर कंप्लीट कर लिया है। बैक साइड से भी छः सिलाई बुन लिया है। ये हमारा छः सिलाई कंप्लीट हो गया है। ये देखिए इसी तरह हमने नीचे भी बनाया हुआ था, यहाँ पे भी इसके ऊपर वही हमने रिपीट किया है। अब आगे की साइड से हम सारे फंदे उल्टा बुनेंगे। यहाँ पे हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया है। दूसरा पैटर्न बनाना स्टार्ट करेंगे, दूसरा डिज़ाइन। तो यहाँ पे सारे फंदे उल्टा बुनेंगे। ये हमने आगे की साइड से सारे फंदे उल्टे बुने हैं। अब हम दूसरी सिलाई में बैक साइड से यहाँ पर सारे फंदे सीधा बुनेंगे इस तरह से।
सारे फंदे सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे हम अपना पैटर्न चेंज करेंगे। जैसे ये हमने नीचे वाला बनाया है, इस तरह से इसके ऊपर वाला पैटर्न यहाँ पर बनाएंगे। ये दो फंदा जो हमने स्लिप किया था इसके बीच में यहाँ स्लिप करना है। पहले हमने सिक्स फंदे सीधा बुने थे स्टार्टिंग में, अब यहाँ पर दो फंदे सिर्फ सीधा बुनेंगे इस तरह से, दो फंदे सीधा, फिर धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा हम स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ से छः फंदे हम सीधा बुनेंगे, दो फंदा यहाँ पर रहेगा, ये आगे वाला हमारा, बीच में जो दो हमने स्लिप किया था ये, फिर ये दो फंदे इस वाले डिजाइन से लेंगे, फिर इसमें हम छः फंदे सीधा बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छः। धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए, ये जो हमने यहाँ पे बनाया है, यहाँ नीचे वाला इस तरह ऊपर की तरह बनाया था, ये तीसरा वाला जो डिज़ाइन बनाया है, फिर यहाँ पे हमने चेंज किया था, तो ये वाला हम इसके ऊपर बनाएंगे, दो फंदा यहाँ पे स्लिप करेंगे, फिर छः फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह हम फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे। इसी तरह से ये वाला जो पैटर्न हमने बुना है आपको दिखाया है बनाकर, इसी तरह हम ऊपर वाला भी बनाएंगे। बस ये हमें चेंज कर देना है, एक बार यहाँ बनाएंगे, एक बार यहाँ बनाएंगे। ये दो फंदा, ये जो बीच वाला है इसके ऊपर यहाँ बनाएंगे। इसी तरह हम बार बार अपना पैटर्न चेंज करते जाएंगे। फिर ये हमारा पैटर्न इस तरह से बनकर आएगा। बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न है, बहुत ईजी ही पैटर्न है। आप अगर उल्टा सीधा बनाना चाह जानते हैं तो इस पैटर्न को बना लीजिए, किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं इस पैटर्न को। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारे बताने बताने का तरीका अच्छा लगे तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। एक और वीडियो मिलूंगी नई वीडियो के साथ, तब तक ले अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.